Hello everyone, this is Babita Gupta. Welcome to classes by Babita Gupta. मैंने अपने पिछले वीडियो में आपके साथ b.ed second year के शेयर किया था टॉपिक की knowledge क्या होती है। तो ये जो मैं मेन topics हैं वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको अपडेशन मिलती रहे और ये knowledge आप दूसरों के साथ भी शेयर करें जो b.ed second year के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ आप शेयर करें, b.ed first year के स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें ताकि वो नेक्स्ट ईयर की प्रिपरेशन कर सकें। तो जो ये important topics हैं मैं वही शेयर कर रही हूँ और एम सी क्यूज़ इन्हीं पे बेस्ड आएंगे। देखिए जो important topics हैं ना, ये जो पिछले साल आ चुके हैं, पिछले कुछ ईयर्स में आ चुके हैं, मैं वही शेयर कर रही हूँ। तो जो एम सी क्यूज़ भी यूनिवर्सिटी बनाएगी तो ऑब्वियस सी बात है उन्हीं topics पे बनाएगी, तो हमें उनको मेन जो topics हैं उनको समझना ज़रूरी है। तो उसमें जो सबसे पहला टॉपिक आता है हमारा वही आता है knowledge and knowing, कि knowledge and knowledge क्या होता है, knowing क्या होता है, उनमें क्या डिफरेंस होता है, तो उसको कंसेप्ट को समझना ज़रूरी है। तो मैंने आपसे पिछले वीडियो में knowledge के बारे में शेयर किया था, आज knowing के बारे में बताऊंगी। ये हम knowledge and curriculum को पढ़ रहे हैं और यूनिट 1। तो देखिए knowledge होती क्या है। Knowledge सॉरी knowing, आज knowledge के बारे में हमने पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया था, knowing के बारे में जानेंगे कि knowing क्या होता है। तो knowing is like wind, can not in any way be gathered, control और हेल्ड। इसका मतलब क्या है, जो knowing है वो क्या है, वो एक हवा की तरह है जिसको हम किसी भी तरीके से क्या नहीं कर सकते, गैदर्ड नहीं कर सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते, हेल्ड नहीं कर सकते, रोक के नहीं रख सकते हम, ठीक है ना। तो ये क्या है, knowledge, knowing है। तो knowing क्या होता है, knowing एक knowledge का पार्ट है कि जिसमें हम knowing, क्या होता है कि उसको कि हम ज्ञान को जब जानते हैं तो ज्ञान को जानने का कोई हम कंट्रोल हो सकता है कि कहीं किसी स्पेशल जगह से हम ज्ञान को जान रहे हैं या कहीं ज्ञान इकट्ठा है तो उसको हम जान रहे हैं या कहीं रुका हुआ है तो जान रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। ज्ञान किसी भी जगह से मिल सकता है, किसी भी तरीके से मिल सकता है। तो अब देखिए जो हम इसमें पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, हम knowing को जानने के तरीके पढ़ेंगे कि किस तरीके से ज्ञान को जानने का क्या तरीका है। There are some specific way of knowing, यानी कि कुछ स्पेसिफिक वे है ज्ञान को जानने के लिए। knowing मतलब ज्ञान को जानना। तो इसका हमारा फर्स्ट पॉइंट है लैंग्वेज। अब देखिए हम ज्ञान किस तरीके से मिलता है, हमें ज्ञान किस तरीके से ले सकते हैं, लैंग्वेज के थ्रू ले सकते हैं, कैसे, थ्रू डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस। देखिए अलग अलग लैंग्वेजेस हैं हमारे इंडिया में, तो आपको पता है कितनी वाइड रेंज में लैंग्वेजेस डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। तो क्या है, जब वो लैंग्वेज हम क्या किस एक लैंग्वेज में अगर हमें हिंदी आती है और हम इंग्लिश को सीखना चाहते हैं तो क्या है, वो हमें ज्ञान ही तो मिल रहा है दूसरी लैंग्वेज का, है ना। और उस लैंग्वेज को जब हम सीख जाते हैं तो इंग्लिश की और चीज़ें भी हम जान सकते हैं, तो उसके थ्रू अब हमें और ज्ञान मिल रहा है। तो ये क्या है, ये ये क्या knowledge थ्रू लैंग्वेज है कि लैंग्वेज के थ्रू हमें knowledge मिल रही है। सबसे पहले तो लैंग्वेज की knowledge मिल रही है, उस, फिर उसके बाद उस लैंग्वेज में जितने topics हैं या जितनी बातें होती हैं या जितने नॉवेल्स वीडियोस जो भी हैं उनसे आपको ज्ञान मिलता है। तो ये क्या हो गया, ये लैंग्वेज थ्रू knowledge through language हो गया कि आप किस तरीके से ज्ञान को जान रहे हैं, knowing थ्रू लैंग्वेज।
अब इसके बाद में सेकंड आता है हमारा सेंस परसेप्शन। अब देखिए सेंस परसेप्शन क्या होता है। सेंस परसेप्शन होता है जो हमारे फाइव सेंसेस के थ्रू हम सीखते हैं ना, वो होता है सेंस परसेप्शन। अब देखिए जो, जो हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, उसके थ्रू जो हम सीखते उस सीखते हैं, तो वही क्या है, उससे भी ज्ञान को जान रहे हैं हम, है ना। अगर आपने किसी चीज़ की नई स्मेल आपने सूंघी, आपने कहीं नई स्मेल आपकी नाक में पड़ी, नोज़ में पड़ी, तो क्या होगा वो, तो आपको नया वो एक संज्ञान हो जाएगा कि इस तरीके का आपको एक नया आपकी नॉलेज में हो जाएगा कि ये खुशबू इस चीज़ की है। या फिर आपने कोई नई चीज़ देखी। अगर हम एक छोटे इन्फेंट बच्चे, इन्फेंट के बारे में बात करें, छोटे बच्चे के बारे में बात करें, तो क्या होता है कि उसने कभी डॉगी देखा, डॉगी के बाद उसने काऊ देखी, तो वो क्या हो गया, उसके ज्ञान में वृद्धि होगी ना, तो जान रहा है ना वो, तो ज्ञान को जानने का तरीका वो क्या हुआ उसका, सेंस परसेप्शन। तो इस तरीके से सेंस परसेप्शन के थ्रू हमें क्या मिलता है, नॉलेज मिलता है। और यही क्या है, इसको बोलते हैं knowing थ्रू सेंस परसेप्शन, ज्ञान को जानना किस तरीके से, सेंस परसेप्शन से, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा रीजनिंग। अब रीजनिंग का क्या मतलब होता है, रीजनिंग होता है थ्रू लॉजिकल पॉइंट्स। अब देखिए लॉजिकल पॉइंट्स के थ्रू हम ज्ञान को जान रहे हैं, रीजनिंग कर रहे हैं, हम क्वेश्चन आंसरिंग कर रहे हैं। छोटे बच्चे आपसे क्वेश्चन आंसर करते हैं तो तभी वो सीख पाते हैं। अगर बड़े बच्चों की बात करो तो वो भी क्या करते हैं, रीजनिंग। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो रीजनिंग का एक अलग से सब्जेक्ट भी होता है, तो वो क्या होता है, उससे जान रहे हैं, ज्ञान को जानना through reasoning, through logical points. Reasoning का मतलब ही होता है लॉजिकल पॉइंट। अगर आप किसी चीज़ का आंसर कर रहे हो तो फिर वो क्या है, वो लॉजिकल पॉइंट बेस्ड है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा इमेजिनेशन। अब देखिए इमेजिनेशन के थ्रू हम ज्ञान को जानते हैं कि क्या इमेजिनेशन है, क्यों, क्योंकि इसके थ्रू क्या होता है, मेंटल रिप्रेजेंटेशन, कि आपके दिमाग किस तरीके से सोचता है, वही हमारी इमेजिनेशन होती है। और उसके थ्रू क्या करते हैं, हम ज्ञान को जानते हैं कि मेंटल रिप्रेजेंटेशन क्या है। जैसे कि अगर आप बात करें कि जैसे आर्किटेक्चर होते हैं तो वो क्या करते हैं, इमेजिनेशन ही करते हैं ना एक, तभी तो वो किसी चीज़ को बनाते हैं। तो वो क्या है, मेंटल रिप्रेजेंटेशन है। वो मेंटल रिप्रेजेंटेशन है तो तभी तो वो ज्ञान को जान रहे हैं, वो नई चीज़ फॉर्म कर पा रहे हैं, तो वही ज्ञान को जानना है, तो knowing थ्रू इमेजिनेशन है ये। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा फेथ। अब देखिए जो फेथ है, फेथ क्या होता है, किसी चीज़ पे विश्वास कर लेना, तो क्या होता है, no meaningful cognitive content. Faith में क्या होता है, मीनिंगफुल कॉग्निटिव कंटेंट नहीं होता, यानी कि अगर आप किसी पे विश्वास करने लग जाएं, जैसे अगर आप किसी बाबा पे विश्वास करने लग जाएं कि वो तो चमत्कार करता है, तो वो आपका फेथ है, आप उसको कोई भी लॉजिकल पॉइंट आप वो नहीं कर सकता है ना, कॉन्ट्राडिक्ट कर ही नहीं सकता कि उसका कोई कॉग्निटिव कंटेंट ही नहीं है, वो आपका फेथ है कि हाँ वो कर सकते हैं, तो वो क्या है, आपका फेथ में आ जाता है वो, ठीक है। तो यही इसमें क्या है, knowing through faith but it has no meaningful cognitive content.
ओके, नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है इंट्यूशन। अब देखिए इंट्यूशन क्या है, मैंने यहाँ पे आपके लिए हिंदी में भी लिख दिया। इंट्यूशन मतलब होता है सहज बोध, यानी किसी चीज़ का सहज बोध जो होता है, जैसे, और ये किसी को भी हो सकता है। इंस्पिरेशन के इसे और क्या बोलते हैं, इंस्पिरेशन बोलते हैं। Concept on instincts and innate knowledge. अब देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जन्मजात होती है, इनेट मीन्स जन्मजात। कुछ चीज़ें क्या होती हैं जन्मजात होती है, जो हमें जैसे एक छोटे बच्चे को दूध पीना, उसको दूध पीना है तो उसको कोई सिखा नहीं रहा ना, तो वो क्या है, इनेट नॉलेज है, सहज बोध है, वो इंट्यूशन है उसका। तो क्या होता है वो इंस्पायर, और क्या होता है हमारा जो इंट्यूशन में इंस्पिरेशन भी आती है कि किसी और से इंस्पायर होकर हम कर रहे हैं, तो वो सब क्या है knowing होता है। तो knowing through intuition, intuition and inspiration, तो ये हमारा पॉइंट है कि हम किसी भी चीज़ को सीख सकते हैं, या तो वो जन्मजात होती है, वो सहज बोध होती है, ठीक है ना। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट मेमोरी। अब देखिए मेमोरी में क्या होता है, refer to knowledge gained in the past. Memory क्या होती है, मेमोरी तो वही है ना जो हमने पास्ट में हमारी नॉलेज में आया है, हमने देखा है, पढ़ा है, सुना है, तभी तो वो हमारी मेमोरी में है। तो वही क्या है, memory refers to knowledge gained in the past, कि जो हमारे पास्ट में हमने नॉलेज गेन की है उसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, जान रहे हैं और चीज़ों को कनेक्ट कर पा रहे हैं हम। तो ये क्या है, knowing थ्रू मेमोरी, कि मेमोरी के थ्रू ज्ञान को जानना। इसके बाद है देखिए ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन देखिए, जब हम किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं, किसी चीज़ को देख रहे हैं कि वो किस तरीके से काम कर रही है, किस तरीके से चल रही है, तभी तो हम जान पाएंगे ना। जैसे मैं अगर उदाहरण के लिए, लिए अगर मैं बात करूं तो कार चलाना अगर कोई सीख रहा है तो पहले वो ऑब्जर्व करेगा ना कि किस तरीके से गियर डलते हैं, किस तरीके से हैंडल पकड़ा जाता है। तो वो क्या कर रहा है, वो ज्ञान को जान रहा है। इसको बोलते हैं knowing, कि वो उसको जान रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है कि किस तरीके से फंक्शंस होते हैं, फिर वो उसको उस काम को करेगा। तो ये क्या होगा, और जब वो फिर उस काम को करेगा तो वो क्या हो जाएगी, उसकी नॉलेज हो जाएगी। तो नॉलेज क्या है, knowing to knowledge, knowledge he knowing to knowledge है, यानी ज्ञान क्या है, ज्ञान को जानना, जो प्रीवियस हमारे ज्ञान पर आधारित होता है। तो ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं हम, तभी उस ज्ञान को जान पा रहे हैं। इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट सोशल वे। अब देखिए knowing थ्रू सोशल वे कैसे होता है कि हम सोशली किसी से जाके मिल रहे हैं, उसकी बातें सुन रहे हैं, अपनी बातें उसके सामने रख रहे हैं, उसका अपना कंसेप्ट उसके सामने शेयर कर रहे हैं, और जो बाहर सोसाइटी में हो रहा है उस चीज़ों को देख रहे हैं, उनसे ज्ञान की प्राप्ति कर रहे हैं हम। तो ये क्या हो जाएगा, उससे हम कुछ सीख रहे हैं ना, तो वो क्या होता है, knowing थ्रू सोशल वे, यानी हम सामाजिक तरीके से हम ज्ञान की प्राप्ति कर रहे हैं। अब हमारा टेंथ पॉइंट आता है इसके बाद में इंडक्टिव एंड डिडक्टिव वे। अब देखिए जो इंडक्टिव एंड डिडक्टिव वे है वो क्या होता है। सबसे पहले हम इंडक्टिव की बात करते हैं, developing a theory, example to rule.
ठीक है ना? तो इसका मतलब क्या है, इसमें एक थ्योरी डेवलप करते हैं हम, एग्जाम्पल टू रूल जाते हैं, यानी हम छोटे छोटे एग्जाम्पल्स लेके फिर रूल की तरफ जाते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए अगर मुझे किसी बच्चे को नाउन समझाना है कि नाउन क्या होता है, तो मैं सबसे पहले क्या करूँगी, उसको नेमिंग वर्ड बताऊंगी कि नेमिंग वर्ड क्या होता है, और उसके बाद में कोई एग्जाम्पल लेके, किसी का नाम लेके उसको बताऊंगी कि बेटा ये नाम है, तो वो क्या हो गया, वो नाउन हो गया। तो वो क्या हुआ, एग्जाम्पल टू रूल हो गया। तो ये हमारा इंडक्टिव होता है कि हम इसमें क्या करते हैं, एक थ्योरी डेवलप कर रहे हैं, हम छोटी छोटी चीज़ों को लेकर है ना एक थ्योरी डेवलप कर रहे हैं, हम डेवलप्ड थ्योरी को नहीं पढ़ रहे, थ्योरी को डेवलप कर रहे हैं। तो फर्क होता है दोनों चीज़ों में, ठीक है ना। इसके बाद आता है हमारा डिडक्टिव। अब डिडक्टिव क्या होता है, टेस्टिंग एंड एग्जिस्टिंग थ्योरी, कि कोई एग्जिस्टिंग थ्योरी है हमारे बीच में, हम उसको क्या कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। अब जैसे रूल टू एग्जाम्पल, अगर मेरे पास एक रूल है, ग्रामर का मैं रूल ले लूँ कि मुझे प्रेजेंट टेंस का एक रूल बनाना है, रूल बच्चों को समझाना है, तो मैं क्या करूँ, पहले वो रूल लिख रही हूँ बोर्ड पे, तो क्या होगा, एग्जिस्टिंग थ्योरी है वो मैं उसको डिस्क्राइब कर रही हूँ, अब उसके बेस पे मैं एग्जाम्पल दूंगी, तो क्या कर रही हूँ मैं, टेस्टिंग हो गया वो। क्यों? क्योंकि मैं उस रूल को एग्जाम्पल्स के थ्रू पूरा एक्सप्लेन करूंगी, तो इसी को बोलते हैं testing and existing theory. Inductive and deductive way है ये, knowing through inductive and deductive way. तो ये मैंने आपके साथ डिस्कस करा कि क्या स्पेसिफिक वे होते हैं knowing के, यानी ज्ञान को जानने के क्या तरीके होते हैं स्पेसिफिक, ये मैंने आपके साथ शेयर किया। पिछले क्लास में मैंने आपके साथ knowledge शेयर किया था, तो और अगली क्लास में जो अब नेक्स्ट क्लास में लूँगी उसमें मैं आपके साथ कंसेप्ट ऑफ knowledge शेयर करूँगी कि क्या कंसेप्ट होता है knowledge का, ठीक है ना, किस किस किसके अकॉर्डिंग क्या फिलोसफीज है, किन के अकॉर्डिंग knowledge का क्या डिस्क्रिप्शन है, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस पर भी एमसीक्यूज आ सकते हैं। तो मैं अब नेक्स्ट क्लास में आपके साथ उसके मिलती हूँ उस टॉपिक के साथ। और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, इसको पढ़ें। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई और टॉपिक, अगर कोई बात पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और या फिर आप किसी और बुक के लिए, किसी और सब b.ed second year का कोई और सब्जेक्ट चाहते हैं कि टॉपिक डिस्कस करूं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।